आपको एक 30 सेकंड का वीडियो दिखाने जा रहा है इस वीडियो को देखने के बाद ऐसा लगता है उतरवरदेश की जनता ने अपना मन मना लिया है कि अगली सरकार किसकी होगी और बार बार जनता ये इशारा कर रही कि वो मौजूदा योगी सरकार से काफी खफा है और उस को सजा देने के मूड में है इस वीडियो में माइक पर बोलते हुए जो महिला आपको दिखेंगी वो इटावा की सदर सीट से बीजेपी की मौजूदा विधायक सरिता भधौरिया है जो फिर चुनाव लड़ रही है इस बार और प्रचार के लिए अपने इलाकों का दौर कर रही है इन दिनों इस वीडियो को देखकर आपको पबलिक के मन की बात समझ आ जाएगी आप देखिएगा बीजेपी विधायक सरिता भधौरिया का दुख उनका दर्द कैसे छलक छलक कर उनकी जुबां पर आ रहा है ये वीडियो देखिए जिसका मैं पोस्ट मॉटम कर दिखाऊंगा और आगे अखलेश यादों की भी एक चुनावी सभा का वीडियो दिखाऊंगा ताकि आप जमीन की हकीकत जान सकें तो पहले वो तीस सेकंड का वीडियो सरिता भधौरिया वाला आज हम बोट मांगने जाते हैं हम कहते है कि दी बोट देना तो मूसे मी बोल लए गल्ला खा गये रुपया खा गए पैसा खा गये नमक खा गये और मूसे नहीं बोल लए नमस्कार श्री कारणी कर रही यह कहा करिया है अगर आपको इतनी खराब रगता था तो आप पहले कहले थे हम तुम्हारा गल्ला निखाएंगे यह तो इमानदारी नहीं हुई ना सब कुछ ले लिया, रुपया हमें मिले, गल्ला हमें मिले, सुविधाई हमें मिले, आवास हमें मिले लेकिन जब हम वोट देने जाएंगे, तो हमेरा राश्ट वाग दिखेगा यह 30 सेकंड का वीडियो यूपी में बीजेपी की कहानी बया कर रहा है योगी सरकार के दमदार सरकार वाले स्लोगन को तार-तार कर रहा है बीजेपी विधायक सरिता भधवरिया का दर्द क्या है? कि वोट मांगने अपने अलाके में पहुंची तो कोई ये आश्वासन देने के लिए तैयार ही नहीं है उन्हें कि वो उन्हें वोट देंगे जनता तो अपने इस विधायक को नमसकार तक नहीं कर रही ये खुद विधायक साहिबा करोना है सरिता भधवरिया के तेवर बता रहे कि पबलिक उनसे खफा है लेकिन विधायक साहिबा का इगो इतना बड़ा है कि वो वोट के लिए लोगों को अपील नहीं कर रहीं बलकि उन्हें टांट रहीं है जता रहीं कि पबलिक पर उन्होंने क्या-क्या एहसान किये और अब टाइम है कि पबलिक उनका कर्जदा करे मगर इस छोटी सी सभा में जो जाहर तोर पर किसी गाउं की सभा है कोई कुछ नहीं बोल रहा है मानो सैलेंटली ये कह रहा हो कि अब तो आपका जवाब हम पोलिंग बूथ पर देंगे ये वीडियो सरिता भदौरिया के बारे में जरूर है मगर ये एक वीडियो तीस सेकंड का ये एक वीडियो यूपी में योगी सरकार के खलाफ लोगों के गुसे की और इशारा करता है एक साइलेंट गुसे की और नमसकार मैं हूँ आपका न्यूज बाज पर भात शुंगरू मेरा आज का सवाल क्या यूपी की जनता में योगी सरकार को लेकर साइलेंट गुसा है जो वोटिंग के दिन निकलेगा अपने जवाब हाँ या ना में जरूर दीजेगा सवाल यह उकता है कि पबलिक ने अगर बीजेपी के खलाफ मन मना लिया है तो पबलिक ने अब किधर का रुक किया है तो इसका जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा अब यहाँ पर एक सवाल ऐसा क्यों हो रहा है कि मुख्यमंत्री योगी आजितनात को भीड़ दिखाने के लिए सोशल मीडिया पर जूटी फोटो का सहरा लेना पड़ रहा है जिसके बारे में मैंने आपको कल इसी शो में बताया था और अखिलेश की सभाओं में जन्ता का उत्सा असाफ दिख रहा है जैसा कि आपने इस वीडियो में भी देखा होगा सरिता भदोरिया के इटावा में जहां से वो चुना उलड़ रही है साधर सीट से वहाँ तीसरे चरण में यानि 20 फरवरी को वोट डले जाने है 20 फरवरी को आवद के कुछ राकों में भी वोट डले जाएंगे और पस्चमी यूपी के भी राकों में कुछ वोट डले जाएंगे इब जंग ने साफ तोर पर कहा था कि इस बार अखलेश के गड़ बंधन वाली सरकार फुल मेजॉरिटी के साथ बन रही है लेकिन आज की कहानी तो दरसल सरीता भधौरिया के उस वोडियों के लेकर है जो मैंने आपको शो के शुरू में दिखाया तो मैडम करोना यह है कि जंता उनका नमसकार तक स्विकार नहीं कर रही मैडम सरीता भधौरिया को ये इंसल्ट इतनी नागवार गुजरती है कि वो जंता को यहां तक कह देती है कि हमारा खाते हो और हमी से मूँ फिर लेते हो गल्ला खा गए पैसा खा गए नमक खा गए खा गए से क्या मतलब है क्या किसी का चुरा कर खाया क्या जंता ने किसी का खेत लूटा या फिर सरकारी ख़जाना लूटा क्या रुपिया या गल्ला सरीता भधौरिया का है या उनकी पार्टी का है क्या हमें और आपको कोई पार्टी खिला रही है खिला सकती है क्या इटावा की जंता सरिता भधौरिया का दिया खा रही थी अगर गरीबों को राशन दिया गया तो वो सरकारी खजाने से दिया गया जो हमारे और आपके टैक्स से जाता है ये सरकार का दायत्व था उसकी जिम्मेदारी थी सरकार ने एहसान किया क्या सरिता भदौरिया क्या ये बताना चाहती है क्या गरीबों को कैश या अनाज सरकार ने इसलिए बाटा कि वो आगे चलकर विधान सभा चुनाओ में सत्ता रूर पाटी यानी बीजेपी को वोट दे तो क्या सरकार गरीबों को या फिर जरूरत मन जनता को अनाज और कैश जिम्मेदारी के तोर पर नहीं की घूस के तोर पर दे रही थी कि ये नाज लो कैश लो और हमें वोट जरूर दे दे देना वैसे प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी से लेकर अमित शाह और योगी आदितनात कुरोना वैक्सीन मुफ्त में दिये जाने को लेकर भी की ऐसे डंकापीट रहे हैं मानूर राजा ये बताने की कोशिश कर रहा है कि जन्ता की भलाए के लिए उसने अपना पूरा ख़जाना खोल दिया हूँ जबकि मुफ्त वैक्सीन सरकारी ख़जाने से दी जा रही थी सरकार किसकी जन्ता की जिसे जन्ता ने चुनकर भेजा है और एक जम्यदारी दी है सत्ता चलाने की चाबी दी है सरकार को जम्यदारी दी है कि कब कैसे मुफ्त राशन देना है गरीबों को जरुरत मन जनता को कैसे दवाई देनी है वैक्सीन देनी है कई देशों की सरकारें कर रही है वहाँ अपनी जनता के लिए मुफ्त कोरोना वैक्सीन या मुफ्त अनाच का जितना डंका पीट लें मोधी योगी सरकारें लेकिन जनता ने तो लगता है अपना मन बना लिया है मेराज का सवाल दोहराता हूं कि है यूपी की जनता में यूगी सरकार को लेकर साइलेंट गुस्सा है जो वोटिंग के दिन निकलेगा अपने जवाब हाँ या ना में जरूर दिजेगा तो ये थी आज की नियूस बाजी फिर मिलेंगे एक नई नियूस बाजी के साथ तब तक के लिए नमसकार